नमस्कार दोस्तों, आज है फिफ्टीन September और आज का जो वीडियो है वो थोड़ा अजीब सा है। जैसा कि आप ये मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये है एक कप compost tea है और ये Vermicompost से तैयार हुआ है। अब ये कैसे तैयार हुआ है वो जो आपको वीडियो में दिखाऊंगी किस तरीके से ये आ, मेरे पास आया, ठीक। और उसके पहले आपको इसको इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं आपको बताऊंगी। कोई भी organic fertilizer ही क्यों ना हो, सभी fertilizer बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं और स्पेशली जब वो लिक्विड में होते हैं, ये बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो इसको इस्तेमाल करने से पहले इसको डाइल्यूट करना बहुत ज़रूरी है। और आप ये देख रहे हैं मेरे मॉस रोज़ कितने खिल रहे हैं, जबकि September का महीना है और अभी खूब बारिश वारिश भी बराबर चली रही थी। तो ये देखिए मैंने ये चार लीटर की ये बाल्टी है, चार लीटर इसमें पानी भरा हुआ है और इसमें मैं मैंने बहुत ही कम डाला है, बहुत ही कम को अगर बोले तो इसमें सात आठ चम्मच, जैसे जो जिस चम्मच से हम लोग खाते हैं ना वो वाला चम्मच, उस उतना ही सिर्फ इसमें डाइल्यूट करके डाला है चार लीटर में। तो ऐसे समझ लीजिए कि एक लीटर में दो चम्मच के आसपास, बाकी सारा नहीं डाली हूँ, बहुत स्ट्रॉन्ग है ये। तो जो भी हमारे ये plant होते हैं, आ, हल्का हम कर लेते हैं ना, जब भी कोई भी वो होता है, कोई भी fertilizer, उसको डाइल्यूट कर लेते हैं अच्छी तरीके से, तो अडेनियम में भी डाल सकते हैं। अडेनियम को बहुत ही स्लो, मतलब हल्का हल्का आ, सा fertilizer पसंद होता है। कोई भी स्ट्रॉन्ग fertilizer अगर आपने डाल दिया तो आपका plant ख़राब हो जाएगा। उसी तरह से देखिए, जैसे कि मेरा ये आप गुड़हल देख रहे हैं, इसमें बहुत सारी कलियां आई हुई हैं, फूल भी खिल रहा है, कलियां भी आई हुई हैं, लेकिन इसमें मैं नहीं डालूंगी, इसमें नहीं डालूंगी क्योंकि ज़रूरत अभी नहीं है। अच्छी खासी कलियां आ रही हैं, कोई fertilizer दे दे के और उसमें फिर वो कली ख़राब हो सकती है, कली गल सकती है जो बड है, ठीक है। अब डालूंगी किसमें, ये देखिए, ये बड़ा ही पिछले साल इसको रिपोर्ट रिपोर्ट किया था, प्रूनिंग किया था। गर्मी में तो मेरा, जैसा कि आपको पता है, गर्मी में बहुत सारे कारण थे, बहुत सारे रीज़न थे, मैं नहीं देखभाल कर पाई थी। ये पूरा plant एकदम पत्तियां सब जल भूल गई थी, सब नई पत्ती निकली हैं, सारी की सारी इस वेरीगेटेड hibiscus में निकली हैं। plant बहुत घना हो गया है, इसको fertilizer की अब ज़रूरत है। fertilizer बहुत वैसे भी ना गुड़हल बड़ा ही हैवी फीडर होता है, उसको हर मतलब फूल नहीं आ रहा है। मैं गुड़हल पे बाद में एक वीडियो बना दूंगी, आ, मेरे पास कमेंट भी आ रहे हैं hibiscus के लिए। अब देखिए, जैसे ये रेन रेन लिली बोल रही हूँ, ये जो है ना क्या होता है, रजनीगंधा, इसमें बहुत फूल निकला है, बहुत ज़्यादा निकला है। इसमें अब डाल रही हूँ fertilizer और मिट्टी सूखी होनी चाहिए। जब भी हम कोई बल्ब वाले उसमें डालें Liquid fertilizer दें तो मिट्टी सूखी होनी चाहिए, गीली नहीं होनी चाहिए, ठीक है? इस तरीके से मैंने डाइल्यूट करके डाल दिया और छोटे छोटे सीडलिंग्स में मत डालिएगा, कटिंग वटिंग लगा रहे हैं अभी उसमें मत डालिएगा, इस तरीके से, ठीक। अब आ, आपको बता देती हूँ कि क्या है और ये सब अभी रिपोर्ट दो तीन दिन पहले किया है। चलिए अब दिखाती हूँ। ये देखिए कल मनी कल परसों शाम को ये Vermicompost की एक बोरी है और 25 किलो की बोरी है और इसमें एमआरपी जो है वो 400 लिखा हुआ है, मतलब three three double nine three nine nine लिखा हुआ है। तो ये मैं मंगाया था मैंने, ठीक। अभी ऊपर छत तक नहीं पहुंच पाई, अभी थोड़ा थोड़ा निकाल करके इसको पहुंचाऊंगी। सारा पच्चीस किलो है, मैं नहीं ले जा पाऊंगी। तो ये केचुआ खाद लिखा हुआ है इस पर देखिए। और हुआ क्या है कि जैसे आपको पता है अभी दो कुछ दिन पहले ना लखनऊ में काफ़ी ज़्यादा बारिश हुई थी, तो तूफान उफान जैसा कुछ आया था, तो पता नहीं इस बोरी में कहीं छेद था क्या था, इसके अंदर आ, पानी भरा हुआ है, पता नहीं मतलब गीली हो गई। और ये जो देख रहे हैं ना पूरा फर्श पे, मतलब कल शाम से बार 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 ये पूरा बहता जा रहा है, बहता जा रहा है इसके अंदर से। तो परसों भी मैंने बहुत शाम को मतलब पूरा इसको सुखाया, यहाँ फर्श को जो है आ, वो कर दिया था, साफ किया। कल शाम को भी, कल भी दिन में ऐसे ही हुआ। अब <laughs> आज मैंने सोचा अब एक कपड़ा लेती हूँ मैं, बहुत वेस्टेज हो गया, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट खाद है ये। देख रहे हैं ना पूरा यहाँ पर सब फैला हुआ था। अभी मैंने सब पोंछ पोंछ के पोंछ पोंछ के उसमें जो है उसमें आपको दिखाया ना कंटेनर में, उसमें इकट्ठा कर लिया है। तो ये Vermicompost का लिक्विड है, ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। <laughs> इसीलिए जो है मैंने स्टार्टिंग में बोला कि आज का वीडियो बड़ा ही अजीब सा है। जैसे क्या होता है ना, हम लोग compost ही बनाते हैं, compost ही में बहुत सारी चीज़ यूज़ कर लेते हैं। उपले की जो कंडे होते हैं गोबर की खाद के बड़े बड़े से, उससे भिगा के बना लेते हैं, compost को भिगा के बनाते हैं। तो फिलहाल ये Vermicompost का लिक्विड है और सब निचोड़ के मैंने इसको बस कर लिया। अब यहीं पे अभी खाली कर कर के थोड़ा ऊपर पहुंचाऊंगी, क्योंकि अभी मुझे बहुत सारे अपने प्लांट्स पे खाद देना है और नए नए बहुत सारे रिपोर्टिंग करनी है ना, तो इसलिए। और हाँ, इसमें लिखा ज़रूर है कि थ्री नाइन नाइन इस पर, लेकिन ये मिली है दो सौ रुपये में, मतलब टू हंड्रेड में ये पच्चीस किलो की बोरी मुझे मिली है। तो ये है पूरी कहानी इसकी। और चलिए मिलती हूँ मैं। और ये तो <coughs> बहुत सारे मुझे वो करने हैं ना, रिपोर्ट रिपोर्ट करने हैं, जल्दी जल्दी वीडियो शेयर करती रहूँगी अभी, ठीक है। सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए।